Academy, this is Himanshu. जी हाँ, आज के इस वीडियो लेक्चर में बात करने वाले हैं कुछ और फार्मा रिगार्डिंग वैकेंसीज के बारे में। और जैसा कि आप सभी जानते हैं, फार्मा रिगार्डिंग जितनी भी आपकी नोटिफिकेशन अपडेट आती है, news update, vacancy update, video lecture, study regarding video, सब कुछ मिलता है आपको हमारे चैनल Amar Sayar Academy। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलें। बात करेंगे, स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं, जी हाँ, रक्षा अनुसंधान एंड विकास यानी कि जिसको हम DRDO के नाम से जानते हैं, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन और institute of nuclear medicine allied science की तरफ से यहाँ पे कुछ वॉक इन इंटरव्यू है जिसमें कि फार्मा कैंडिडेट एलिजिबल है। क्या कुछ रहने वाला है, कब ये इंटरव्यू है, इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये इसकी Official Website है और करियर सेक्शन में आप जैसे ही इस PDF को डाउनलोड करेंगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं टोटली डिटेल क्या कुछ वैकेंसी रहने वाली है। तो देखिए, स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं institute of nuclear medicine and allied science और डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन जिसको हम DRDO के नाम से जानते हैं, यहाँ की तरफ से walk in interview for selection project assistant तीन पोस्टें जो है यहाँ पे आ रही है। ये जो वॉक इन इंटरव्यू है 18 मई 2023 को कंडक्ट होने वाला है। क्या कुछ रहने वाला है तो देखिए यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको बताया, बेसिकली ये जो वैकेंसी है Project Assistant की वैकेंसी है जिसमें कि तीन पोस्टें आपकी रहने वाली है। From young and Indian man national who are create the have passion and desire pursue for defence related R and D work. मतलब जिन किसी को रिसर्च में जाना है, रिसर्च रिगार्डिंग वर्क आपको पसंद है और इनके लिए बेस्ट अवसर है। क्या कुछ पोस्ट है तो देखिए Project Assistant की पोस्ट है, नंबर ऑफ वैकेंसी तीन है। एसेंशियल एजुकेशन क्वालिफिकेशन आप देख पा रहे हैं, first class in MSc in chemistry, slash करके क्या लिखा हुआ है लाइफ साइंसेज, स्लैश करके नैनो टेक्नोलॉजी और स्लैश करके फार्मेसी वाले कैंडिडेट भी यहाँ पे एलिजिबल है। नेक्स्ट क्या कुछ स्टाइपेंड मिलने वाला है आपको, पर मंथ का स्टाइपेंड जो है आपका चालीस हजार रुपये जो है वो रहने वाला है। अच्छा खासा स्टाइपेंड आपको मिलने वाला है। नेक्स्ट क्या कुछ डिजायर क्वालिफिकेशन रहने वाली है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं experience in doing research work, जिनको रिसर्च वर्क में एक्सपीरियंस है ये जो है वो डिजायर क्वालिफिकेशन है। समझ रहे हैं आप, मतलब कि अगर कोई पर्सन, दो पर्सन है, एक के पास रिसर्च में एक्सपीरियंस है, एक के पास नहीं है, तो जिसपे एक्सपीरियंस है जिसके पास उसको यहाँ पे प्रेफरेंस दी जाएगी, डिजायर क्वालिफिकेशन में यहाँ पे मेंशन है। नेक्स्ट क्या लिखा हुआ देखिए, candidate still pursue the MSc are not eligible for walk in interview, मतलब जिनका एमएससी अभी चल रहा है वो एलिजिबल नहीं है इनके वॉक इन इंटरव्यू के अटेंड करने के लिए। और क्या कुछ रहने वाला है तो एज लिमिट आप देख पा रहे हैं अट्ठाईस साल जो है इसकी एज लिमिट है और क्या कुछ एज रिलैक्सेशन है वो भी यहाँ पे लिखा हुआ है। फॉर्म कहाँ से आपको डाउनलोड करना है तो इनकी वेबसाइट से D R D O dot government dot in से आप डाउनलोड कर सकते हैं और मैं भी इसकी फॉर्म की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा।
रिपोर्टिंग टाइम क्या कुछ रहने वाला है आपको, तो देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मेन गेट जहाँ से आपको रिपोर्टिंग एंट्री लेनी है। Candidate will require the procedure certificate, testimonial, original सारे आपको डॉक्यूमेंट वगैरह सब कुछ लेके जाने हैं। नेक्स्ट देखिए how to reach the venue of interview, interview की जगह पे आपको कैसे पहुंचना है, तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ opposite university Delhi north campus, nearest landmark S B I A T M, यहाँ पे है ना दिल्ली में आपको पहुंच जाना है, ये इसका वेन्यू रहने वाला है। प्लीज़ नोट क्या लिखा हुआ है, देखिए आपको कोई भी इलेक्ट्रॉनिक जो है सामान आपका नहीं लेके जाना है, मोबाइल फ़ोन वगैरह, पेन ड्राइव कुछ भी लेके नहीं जाना है, ठीक है। और ये जो वैकेंसी है वो परमानेंट नहीं है, प्रोजेक्ट रिगार्डिंग वैकेंसी है, कोई भी टी ए डी आपको इंटरव्यू अटेंड करने के लिए नहीं मिलेगा। डेट 26/4/2023 का ये नोटिफिकेशन है। जी हाँ, बेहतर अवसर है जो भी स्टूडेंट रिसर्च में जाना चाहते हैं। और देखिए यहाँ पे अगर किसी का सिलेक्शन हो जाता है और DRDO की तरफ से अगर आपको रिसर्च का एक्सपीरियंस मिल जाता है तो ये बेस्ट अवसर हो सकता है आपके फ्यूचर करियर के लिए, जो भी स्टूडेंट रिसर्च में जाने के लिए इंटरेस्टेड बताते हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, अभी हाल ही में काफ़ी सारी वैकेंसीज आ रखी है Pharma Jobs में आपको जाना है हमारी वेबसाइट फार्मा एफिनिटी में, जिसमें कि देखिए कल ही अट्ठाईस सौ उनसाठ पोस्ट आए हैं फार्मासिस्ट के राजस्थान में। ये बाइक बाईस वैकेंसी आप देख पा रहे हैं, सुंदरगढ़ यहाँ पे उड़ीसा में आई रखी है। फिर नेक्स्ट आपको देख पा रहे हैं झारखंड में बाईस वैकेंसी है, एम्स में नई फार्मासिस्ट और स्टोर कीपर की पाँच वैकेंसी आ रखी है, ठीक है। तो काफ़ी सारी वैकेंसी का अपडेट आप हमारी वेबसाइट पे ले सकते हैं, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। चलिए, तो कैसा लगा आपको इन्फॉर्मेशन जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को ऐसे ही informative pharmaceutical related news update, vacancy update, video lectures के लिए। Keep watching, stay tuned.